स्वागत है दोस्तों इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम आज चर्चा करेंगे प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस पीएलबी के संबंध में, जिसका इंतजार आपको साल भर रहता है और फाइनली इस महीने में आपको दिया जाने वाला है, क्योंकि इसके संबंध में लेटर सर्कुलेट होना शुरू हो गया है। लेटर आप देख ही सकते हैं, मेरे वीडियो के साथ स्लाइड शो में आप लेटर देख ही लेंगे। नॉर्मली न्यूज़ आ रहा था कि तेईस हज़ार रुपये या तीस हज़ार रुपये या चालीस हज़ार रुपये प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस दिए जाएंगे, और मैंने पहले भी कहा था और अभी भी कह रहा हूँ, सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये मैंने पहले ही कहा था, इससे ज़्यादा बोनस नहीं मिलने वाला है और ना ही देने वाली है। तो फाइनली वही निकल गया। आप अगर लेटर में देखेंगे सात हज़ार के बेसिक का कैलकुलेशन किया जाएगा, सात हज़ार के बेसिक के कैलकुलेशन के हिसाब से आपको दिया जाएगा प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस सभी रेलवे कर्मचारियों को मिलेगा, जिसमें कि पैरामिलिट्री फोर्सेस के भी शामिल है, non gazetted group B officers भी शामिल है, जिन्हें पीएलबी दिया जाएगा। पीएलबी का जो कैलकुलेशन होता है वो सात हज़ार के बेसिक पे होता है दो हज़ार सात के हिसाब से। उसे कैलकुलेट करने के बाद सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये राउंड ऑफ पे अमाउंट बनता है, जिसे अठहत्तर दिनों का बोनस कहा जाता है। इसका कैलकुलेशन कैसे होता है आप मेरे पिछले वीडियो में चाहें तो देख सकते हैं कि उसमें कैलकुलेशन का पूरा मैंने शेड्यूल दिया हुआ है कि कैसे सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन होता है। इसमें काउंटिंग किया जाएगा आपको एक अप्रैल दो हज़ार ये दो हज़ार बाईस से लेकर के इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक का काउंट किया जाएगा और वो जॉब पीरियड को काउंट करते हैं, उसके हिसाब से आपको बोनस जो है दिया जाता है अठहत्तर दिनों का बोनस। इस अठहत्तर दिनों के बोनस के साथ कई समाचार चैनलों पे यह भी चलेगा कि रेलवे कर्मचारियों को मिला अठहत्तर दिनों का बोनस, लेकिन वास्तविकता में अगर देखा जाए तो ये आपके शायद पंद्रह दिन के दी जाने वाली सैलरी के हिसाब किताब में भी नहीं रहता है, ये तो आपको पता ही होगा। खैर जाने दीजिए, मुझे तो बस यही जानकारी आपको देना था कि देखिए ये लेटर आपको आ गया है, जिसके हिसाब से आपको सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये बोनस मिलेंगे। बोनस मिलने की आपको शुभकामनाएं, इससे ज़्यादा की उम्मीद नहीं करने के लिए सलाह, और शायद सिक्स्थ या सेवेंथ पूजा तक भी आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस। कैलकुलेशन जानना हो तो मेरे पिछले वीडियो में जाने के प्रयास करें, उसमें आपको कैलकुलेशंस क्लियर मालूम पड़ जाएंगे कैसे कैलकुलेट किया गया है प्रोडक्टिविटी प्रोडक्टिविटी लिंक्ड बोनस। इसलिए मुझे और आपको दोनों को पीएलबी मिलने की शुभकामनाएं। बाकी लेटर और स्लाइड्स को देख लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।